हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं Opaque का अर्थ क्या होता है और सेंटेंस में उसे यूज कैसे करते हैं। So let's start the video. Opaque का अर्थ होता है अस्पष्ट, अपारदर्शी, निष्भ्रम। तो चलिए इसको सेंटेंस में और भी अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, opaque object can only be seen by reflected light. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है अपारदर्शी वस्तुओं को केवल अपरावर्तित प्रकाश द्वारा ही देखा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। After ovulation it thickens and become opaque. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है ओव्यूलेशन के बाद यह गाढ़ा हो जाता है और अपारदर्शी हो जाता है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। The moon suffers the interposition of the opaque earth. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है चंद्रमा अपारदर्शी पृथ्वी के अंत संबंध को भुगताता है। तो चलिए आखिरी एग्जाम्पल जान लेते हैं। They are generally opaque and solid and often brittle. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है ये आमतौर पर अपारदर्शी और ठोस होते हैं और अक्सर भंगुर होते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.